नमस्कार सभी भाईयों को राम राम मैं आपका भाई हनुमान परशाद आपके अपने यूटूब चैनल पे सभी भाईयों का हारदिक अभिनांदन करता हूँ और जो भाई इस चैनल पे पहली बार है अपने आपके इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें और पास मेंदी के गंटी के निशान को जरूर से दबा लें जी ताकि हर नए आने वाली वीडियो और नए नए पशुधन की जानकारी आपको समय समय पे मिलते रहे आज हम आपके लिए मुर्रा ब्रीड की दूसरे ब्यांत की एक जोटी लेके आए हैं आज की वीडियो में एक्स्ट्रा और नरी की जोटी देखने को मिलेगी आपको जो आप देख सकते हैं काफी अच्छी हाइट लेंट वाली जोटी आज की वीडियो में अच्छे पुठाडे की बिल्कुल ब्रीक चमडी की जोटी है और बिल्कुल छोटा सिंग, अडर क्वाल्टी आप देख सकते हैं कितनी शानदार है बिल्कुल चोड़े अडर की है और जो थणों के बीच का सपेस है काफी शानदार है दूर दूर थण है देख सकते हैं आप और दोहरा मुठिया थन लगा हुआ है बिल्कुल नरमदार की जोटी है ये जोटी अपने दूसरे ब्यात में ब्याई है ब्याई को दो दिन हो चुके है खीश से भी इसको खाली कर दी गई है थोड़ा छोड़ दिया गया है ताकि ताजा पसुए केल्सियम ना तूटे इसका तो आप देख सकते हैं इसके पिछे मेल काफ है जी और पहले ही ब्याई में इस जोटी ने 14 से 15 लिटर दूद दिया है अच्छे मिलिक लाइन की जोटी है और इसके पिछे जो मेल काफ है वो M29 का बेटा है जी देख सकते हैं आप मुरा ब्रीड की जोटी है और इस ब्याईत में ये जोटी 16 से 18 लिटर तक दूद दे सकती है जो आप जोटी को देख के अंदाजा लगा सकते है और कोई भी बाइस जोटी को पर्चेज कर सकता और कहीं भी ट्रांसपर्ट करवा सकता है ट्रांसपर्ट की जो फैसलिटी है हो ہर जगए के लिए अविलेबल है और पराइज की बात की जाए तो पराइज यों डिड़ लाखर पे डिमाड के जा रहे है ये इसका मिल काफ है जी और डेड़ लाफ में आपके ये गर पहुंचा दी जाएगी और जा हमारे डेरी फारम पे आप विजिट करके दो से तिन समय की मिल्किंग चेक करके भी यहां से पुसुदन को परचेज कर सकते हैं हमारे डेरी फारम पे एने टाइम बीस से बाइस बैस बिकरी के लिए अविलबल रहती है जी और अधिक जानकरी प्राप्त करने के लिए आप हमारे निचे दिएग नमबरों पर समपर कर सकते हैं तो सभी भाईयों को राम राम धन्यवाद जी